मेरी विद्यात्यू, आज़न सीवाग्मारिक दार्कों की अद्धाणा यानि concept of limiting factor के बारे में चर्चा करेंगे परियावणी कार्क यानि जेवित करता है जिवित करते हैं और सजीव में उतर जीविता बनाया रहते हैं परिवर्तन होता रहता है जिसे जीओं में कई कारी किये परभाव देखने को मिलते हैं मिलते हैं जैसे गार्तक परभाव यानि जीओं के लिए गार्तक होता है यानि आते गर्मी और सर्दी से जीओं पर गार्तक परभाव देखने को मिलते हैं इसीतरसे आवणन मासकन इससे अन्यकारमा प्रभावकशें ंजो जाता है फोनन में नमिकन होने पर गर्म, रोंदीर वाले प्रांई हैं इसीनती अगर नमीक हो जाएगी तो बॉस्पीकर की जो रेट है वो बढ़ जाती है इसी तरह से कंट्रोल के भूम में विभिन वातमनी कार्ट से ताप्मान, दाप, शान्ता, अर्जे के प्रभाव से उपाक्चै, साव और मुम्मेंट से समिद जो किरिया हैं वो परभाल होती है इसी प्राक्रति कित्वों की मात्रा में कमी आने पर वर्दिक रूप जाती है यानि तो प्राक्रतिक तत्व हैं जो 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 की वर्दी और विकास के लिए आवसेक हैं जिसे एसेंसियल एलेमेंट्स भी कर सकते हैं यह रसायन की रूप में पाए जाते हैं और इन तत्वों की ड्रेस आलेमेंट्स एनी इन पोसर क्त्मों को या रासायनिक्त्मों को आपना है देन की स्विछ भी तक तक कर सकते हैं पराहे हैं मेक्रोवलेमेंट्स यह बहुत ज्यादा बात्रा वात्रा में पूस्टों की बर्दीयों कीक्रास के ये आफसेक होती हैं ऐसे carbon hydrogen oxygen nitrogen तत्वा एक्तल्क मात्रा में आवष्ञ वर्टी वर्विकास के लिए उसे दूंक इसे लिए वर्टी वर्विकास के लिए उनको मुते हैं भिस एलेमंट्स हैं तो यह तो टत्म हैं से माइक्रो वेक्रो नहीं कर सकते हैं यह नहीं कर सकते हैं यह जमी कर से मातर्म है है विलसे का है जांटिवा cet है यह दैना सब्हतुक्रों तो यह जै साहँ है तो पर यादितस कहा है सहय कर शी लिए जीव है प्रियावनी कार्वों के सेंट सीलता के इक प्रास होती है म को दिनी प्रियावनी कार्ड रहा अर्थी तम सैंट सील इस्तर से उपर अर्था यूंतं सैंट इस तर से कम होते हैं क्द्री कि उस प्रियाबनी कारेक्टी पड़ते हैं कि एक सीमा होती है जैसे मालू टेंप्रेशर के बात करें वो अगर अधिक्तम 50 डिग्रीज दक जियों के लिए क्या है सेंसित दक सीमा है यागि वो सेंसित सीमा से उपर हो जाता है और अधिन मालू सेंसिता कि नुंतन शिमा जिवाज़ दिग्रीज देशर के बिश्चर टेंपराव दिखाएगा तो वो प्रिक्ति जो है शिवाकारी हो जाता है और उस सेतन में जिवो के वित्रन को परभावित करता है उसरे सब्दों में जातके तो कोई भी वात्र अभनी कारव एकोसिस्टम में विबव वर्दीकों कम करने का प्रियास करता है उस सेजाती हो तो जितनी स्थीव है तो धैपें के भीत्रन को विकास को अजने में कर देता है क्या करना है ऌर सिमा करना है क्लाएं जोगे हैं उल्हार करें तेखी है में प्रभववित करने वाले कारे हैं में सब्सक्राइब होओ निल्विट करता सेल्फूड में गयते़ तरह इसलतारी स्थ में ए और सब और नेंशें में दो नियमों का पर्ते हाथं किया यहीज़ पॉन मंयम का आघर किने वाले कार विपास को पर बंभ Keever इन्हों ने किताब लिखी ये रिसर्च कर रहे थे और उन्तुना ने किताब लिखी ओर्गनिक चेमिस्टी एंड इस अप्लिकेशन टू एग्रिकल्टर एंड फिजियोजी यानि आर्वनिक रसाइन का तर्स्य और जियों की कारेकी पर परभाव या प्लांट की जो फिजियो इनका कर्षी और जो जो जुड़े पादप है उनकी फिजियोजी है उनका क्या बरभाव बढ़ता है इस कुष्तर में ने प्लांट्स के करोऊच पर पर परिया हुणिक ने परभाव बदे दे जैएं। इस किताब में क्या गया? उन्होंने प्लांट्स की ग्रोथ वर्द और प्रियावणी कारण है उसका क्या पर वाउट कोड़ता है इसका उन्होंने वर्णन किया और उन्होंने बताया लेपिंग के अनुसार प्लांट्स की ग्रोथ उन कार्पों दोवारा नेत्वित होती है प्लांट्स की ग्रोफ उन कार्पों द्वार निंद की तिस्का पंबातरा में प्रियोग की अधारता है। यह अधार्णा लीपिंग की अधार्णा कई जाती है। लीपिंग ने क्या था? जैसे मैंने अभी पहले बताया था कि प्लांट्स हो या अनिमल्स हो दोनों की जो ग्रोफ है उसके लिए जो आवसेड़ इलेमेंट्स हैं आर्वनी पदार दें रसाइन हैं वधियो विकास के जिवह लिए तो फूष सत्व घृति ही मात्रा में आफसेब होते हैं। यहां पर लेए बहुत ही मात्रा में क्योंुक होते हैं। मुन्तत्व की भी हम पेकसा नहीं कर सकते। अगर वो elements उस soil में उस environment में नहीं होंगे तो plants की growth रुख जाएगी तो केंडे मतब है, कि plants की growth रूप आरपों दोबारा घेती होती है जिसका कम-मात्रा में प्रियोग किया जाता है कम-मात्रा में प्रियोग प्लियोग है जैसे मादने कि 3 elements सोडिय, मेरेटियम, कबाल्ट, आइडियम, थेलियम यहां पर बुरून भीज को साभिल कर सकते हैं, यह जुतत्वा जिनकी कम मात्रा में प्लांट्स को आपसेक्टा होती है अपनी वर्दी और विकास के लिए, लेकिन यह कम मात्रा जिक नहीं मिलेगी तो इनकी वर्दी और गोर्द हो जाएगा, बागी सुक्ताएं में प्राइक मात्रा में हो या ज्यादा हो ग्यांगी ग्रून है? लेकिन जो, मिलेग अपनागी निनकी कम मात्रा में आनसे हरा है वो तत्वय होना आवसिक है जैसे इन्होंने एक्जांपल हो दया जैसे दूर्य पर्देशों में तापमान दूर्य पर्देशों में तापमान बहुत कब पूरे दियन तेंपरेटर नहीं रहता है और पूरे साल में नहीं रहता लेकिन तो यूंतम तापमान वहां पर होता है अगर वो रापमान के अगर नहीं मिलता उन जिवों को, तो उनकी वर्थी और कास्थ हवरूद हो जाएगी, इसी तरह से अगर डेजट की बात करें, तो इसे पानी जो है वो लेमिंटिंग फेक्टर का काम करता है, देजट में पानी कम होता है, लेकर जो कम पानी है, वो प्य प्रबावित होते हैं प्लांट्स की ग्रोज के लिए बुरॉंकी आफसित्ता होती आंप्लांट्स के लिए प्लांट्स की वर्दी व्रॉंकी जाती है यहां पर परत्रा यहां था वात प्रवात्रा में है तो शुर्या का प्रगाजी प्लांट्स को सुंत मादर हो लेकिन इसके भावजूद अगर ऑकर स्वेल में अलोग नहीं है आप लांट ब्रोव क्या गया है वहां र्रो नहीं है इसना मतर्ण उसकी वृद्धी जो है प्लांट की जो ब्रोथ है वह औरूद हो जाएगी जो दूग जाएगी इसी तरह से एक एक्जांप लोग लेते हैं एनेमसी जोथ के लिए विटामिन की जूंतर मातरा में आफसे द अगर अधल पूर्मात्र नहीं मिलेकितो डिफिसेंसी आजाैंऀ और पटिग्लर 25 का उप्रेक्ट लया नियमस बिपाइमिन के उपने लिखाई देगा Ly i.d.d.b.cd. कि अधियों कि व्रकास के लिए असे कहा लेकिन इस अन्य पूंग मात्रा भी उतवन भी थो नहीं हिलेगी तो उसे में बीदीज जो यह उसका बहुत है वह ग्रेखणे को मिलेगा। प्लांट्स की वर्दी के लिए तो प्लांट्स की वर्दी के लिए तो में वर्दी के लिए तो प्लांट्स की वर्दी के लिए वर्दी के लिए तो यह रहें नेुए तो क्लांट सी ग्रोथ के लिए गौरून की मातरा आवसे के यह यूं कह रहे थे हैं कि जो प्राकर्टिक तत्व हैं उनका वना आवसे कह लेकिन बाद में अन्य वग्यानिक होने लिपिक की अधार्न है जो कंसेफ्ट है लिविंग सलाव मिनिमम है उसको विस्तारीत रूप पिया एक सिर्फ तो प्राकरतिक तत्व ही नहीं कि यह के लागा विए अन्य पर्यावने कारत हैं यह जिए आन्य प्रयावने कारत हैं तो अन्य मुर्कानिकों नहीं इस्तारिक किया और बताए कि यूँ की अन्य एज़ेवी कारक्तिस दापमान, जेस, परकास अन्य कारक्वी सिमाकारी को बाफ दर सरते हैं इसी करम में, यानि यह जो अध्यन जलना था एक लिवादे, इसी करम में, AFF Blackman ने 1905 में बताया कि परकास सिंसलेशन को परवाविद करने के लिए विवीन कर्ड जैसे अन्य जलन, परकास के देवलता, दापमान, अरिजलन, आधि, सिमाकारी कार्ड का दाइब करते हैं यानि, photosynthesis के लिए तो है, वार्म डाइकसेट, जलन, अर्कास, दापमान, और तो को आधिया करते हैं, डिमिटिंग फेट्परागारी करते हैं, बीबी के नियम और विवीन तरफें के अधारबर तो, साइग नियम बाग में तुन दिये, और एक नियम यह था, इससी दसाग इन अर्टार ओर्ठा नियम यानि प्रिंट से बनोँ स्टेडि स्टेड्र यह थिस ताइ बने रहती है, इस तरे से उन हो दया, तो इसकित दसागि नियम के मिशार जब उजब उज़िद रचाका इन्फ्लो आउटडो की रेट पराबड की गोती है, यानि इस्सने दैसा के कि इस से अको थे तक झींग त्रवुघता है इतनी वर्ज हायगी उतनी वर्जा वर्जा मों अंदर आएंगे इस से अन्दर ना संदा पुलिप्या सामें बना रहता है, इसे इक नाम पर यह मान गिया कि एक जील में carbon dioxide मुख्य सीमा काही कारक है, इसमें उत्पादक्ता तथा carbonic पदारतों पते शे से प्राप CO2 में सामें मना हुआ है, तो यहां पर सामें मना हुआ है, इसमें CO2, CO2 लिमाटिक टेक्टर है, तेक प्रोड़क्टिविटी यानि महाम पर उस जीन में जो algae बज़े रहे हैं, वो क्या रहते हैं, पोटो सिंदेसिस के carbon dioxide यूज कर लेती हैं, और बोजन बना लेते हैं, और तो carbon dioxide बन ना लिया है, तो अबसे स्वजार जील करते हैं, उनकी टीके से carbon dioxide बन रहे हैं, और carbon dioxide किसे प्रोड़क्टिविटी में यूज हो रहे हैं, तो बनना और काम में आना इस तरह से हमें क्या हो है, सामें बना हुआ है, इसी तंतर में CO2 के लावा और ये सभी गटर पर सुन मात्रा में उपलत हैं, CO2 के लावा मांगो और ये जो कार की बात करें, लाइट तो ये जल है, ये सभी प्रियात मादर में उपलत हैं, लेकिन सीमा कारी कार का कारिये नहीं करते हैं, ये जील में CO2 के मात्रा बढ़ जाती है, तो उत पार दक इतर भी बढ़ जाएगी, तो मैंने क्यापता है अभी, कि तो CO2 जो है, जो कंजूम हो रही है, इसके दवारा, जो वहाँ पर हैं, इसके दवारा और जो प्रोड़क्त बनके से रही है, आपक्षे दवारा तो अपक्षे दवारा कारवनटर्च बन रही है और यूज हो रही है, इस तरह से उनमें सामें बना हुआ है, अगर मान लो, अबसे स्कदार ज्यादा डाल दिएगे जिल के अंदर, तो वहां स्यूट की मातरा ज्यादा बनेगी और ज्यादा बनेगी तो तो प्रोड़क्तिविटी है वह भी ज्यादा बढ़ जायगी और इस तरह से तो अन्यकारक हैं बन सकता है अब बात रहें कारकों की अन्तर किर्या का सितान दूसरा सितान दिया है कारकों की अन्तर किर्या की सितान एक कारक की उस मात्रा अन्य कारकी सिमा कारिक वर्भाव को बदल सकती है पूरी उसा को प्रसा के हैं कोतली कई हैं बता सकती है कि अ किसह है निग देन प्रकास में तो दिम कि कम अबसे है रांट्स इसी तरह से अगर बात करें कि जो बोलस्कन दिंतो है उनका जो कई सिंट कार्बोनेट का पनाव तो यहां पर चैल सिम है कैल सिंटा है लिगिन उसी वाता वर्रन जिसमें वह बोलस्कन जहरा है वहां पर चैल स्थाइब कर से इस स्टौनियम की मात्रा बढ़ दी लेकिन इस स्टूम्स्यम का बनाता है लेकिन स्टूम्स्यम का आधिक होने पर के इस दाता है नहीं इनिमल इस रूप में हम कह सेते हैं कि जीव की वर्दी का नेंतर्ड अधिक मातरा में उतलव या अधिक मात्रा में उपस्ति कार्ट के अलवा गब मात्रा में उपस्ति कार्ट के दोरा भी होता है तो हमेत पूर्द पूर्द ऑर उसके विखास साओंज leamin शुर्णे कारेड हुआ है उनकी अधिक मात्रा में उपस्थ भी है, उसके अलावा के कम मात्रा में हो, उसके दौरा भी जो है जिन्दर होता है, यानि यह की वर्दी का नियंद्र अधिक मात्रा में उपस्थ कारे के अलावा, कम मात्रा में उपस्थ कारे के दौरा भी होता है, और दूसरा है, यू की व प्रेक्षित नहीं कर सकते हैं यानि जो की वर्दी रासानी कार्गों के लावा अन्य कार्गों दबारा लेकिन उसके अलावा जो अन्य परियावने कारग हैं वह भी लिमिटी फेक्टर का कर सकते हैं जो की वर्दी रासानी कार्गों के लावा अन्य कार्गों दबारा लेकिन वर्वावतार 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 लेकिन अंतर के लिया की कार्ड होता है तो सिमाकारी कार्पों की आफधार नाप शिमाकारी क्या कार्प क्या होते हैं और यह उन्हें एजमी कार्प जी जो है अधिक होने पर यह अधिक होल точно सिमाकारी कार्फ का कार्प करते हैं यह उन्हे संसा इपतनी कार्प के सामाइज़ अगय करें लिंटी से यह लियुक्ताकर नहीं वीडियो में झाल कि अन फर्कास नश्ता अजया जया विल्टा करें विल्टाब टो झाल